मैंगो मिलक शेक के लिए एक काम लिया है मैंने और उसको मैं काट रही हूं अब इसको हम मिक्सर के जार में डाल देंगे और इसको पीस लेंगे अगर अच्छा लगी तो पीस मेरे वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर देना जरूरं और कॉमेंट करके बताने अगर आपको अच्छा लगे आप भी बनाओ घर पर और अच्छा लगे तो प्लीज कॉमेंट जरूर कर देना देखो अब इसे मैंने पूरा डाल लिया मिक्सर के जार में और इससे हम पीस लेंगे अच्छे से इसमें हम एट करेंगे शक्कर और चीनी जो आप लोगे आप PCV भी ले सकते हो नॉर्मल चीनी भी ले सकते हो मेरे पास PCV थी तो मैंने उसको PCV चीनी को लिया है तीन चम्मच ये एक ग्लास बनकर रेडी होगा एक आम में अब इसमें मैंने आइस क्यूब डाला 6 से 7 जितना ठंडा आपको चाहिए उस हिसाब से अब आधा कप या एक कप दूड डाल सकते हो आप मैंने एक कप दूड डाला है अब हम इसे पीस लेंगे अब देखो आप ये ग्लास में मैं डाल रही हूं इस तरीके से ये देखो पूरा एक ग्लास बनकर रेडी हो गया और कुछ बच भी गया है एक आम में इतना बन जाता है अब इसको हम गार्निश कर रहे हैं पके हुए आम से और बिस्ता से ये बनकर रेडी हो गया हमारा मिल्क शेक थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो अगर आप अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर देना आप देखो कितना सुन्दर कलर आया हुआ है